How the जोश गाइस, कैसे? चलो देखते हैं। एक्चुअली ये वीडियो फ्राइडे पे डालने वाला था मैं, लेकिन एक्चुअली डिले हुआ, कुछ ज्यादा ही डिले हुआ है। एंड I think मुझे लग रहा है आपको वीडियो प्रॉपर मिल रहा होगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा <laughs> सब कुछ ही नया है तो मुझे नहीं पता कैमरा कितना अच्छे से लेगा, लेकिन will see try. देखो यहाँ पर देखते हैं कि अभी banknifty को थोड़ा सा पहले ना डेली चार्ट पर एक बार दोनों चीजों को देख लेते हैं कि बन क्या रहा है। डेली चार्ट पे दोनों जो कैंडल अभी जो ऊपर के साइड में बनी है वो कहीं ना कहीं मुझे डोजी टाइप की कैंडल दिख रही है। डोजी टाइप का कैंडल का मतलब क्या होता है? देखो डोजी टाइप का कैंडल का मतलब होता है कि सिंपल एक बीच में कैंडल बनी है, दोनों साइड में मार्केट में एक वीक बने हैं जो कि डिसाइड नहीं कर पा रहे मार्केट को जाना का है, लेकिन market is only positive, positive and the positive only. Market positive ही है और उसी डायरेक्शन में सोचने की कोशिश करेंगे। निफ्टी बैंक के बारे में देखते हैं, banknifty के बारे में। banknifty पे देखा जाए तो सेम कैंडल यहाँ पर बन चुकी है। एज कंपेरेटिवली थोड़ा सा यहां से मार्केट को नीचे आ जाना चाहिए, फिर उसके बाद मार्केट और ऊपर जा सकता है, लेकिन आ तो जाना चाहिए। हाँ मार्केट आ भी रहा है लेकिन इंट्राडे में आ रहा है, वीकली चार्ट पे नहीं आ रहा है, मतलब हायर लेवल पे मार्केट नहीं नीचे आ रहा है, डेली चार्ट पे मार्केट आ जाता है, करेक्शन करता है, फिर से वापस ऊपर चला जाता है। ये डेली पिक्चर का यहाँ पर हमारे लिए चल रहा है। तो अगर आप यहाँ पर देखते हो तो looking at the same thing, यहाँ पर मतलब मार्केट क्या कर रहा है, यहाँ पर ऊपर भी जा रहा है, श्योर श्योर जा रहा है। और ये पूरा मोमेंटम हमने कैच भी किया था, मैं लाइव था, आपके साथ लाइव था। कितने लोगों ने ये प्रॉफिट जनरेट किया मुझे कमेंट करके बता सकते हो। आज के दिन पे भी हम वापस से टारगेट रखेंगे, 500 कमेंट का टारगेट रखेंगे। आप ऐसे सपोर्ट देते रहना क्योंकि मैं आपको वही चीजें कर रहा हूँ जो आप चाहते हो। लाइव बोल रहे हो, लाइव डेली आ रहा हूँ, दो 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 ढाई ढाई घंटे तक मैं लाइव में बैठ रहा हूँ, प्रॉफिट जनरेट करके दे रहा हूँ, सब कुछ दे रहा हूँ, बस उसी को प्रॉफिट्स को सीखने में इन्वेस्ट करो। आप मेरे से सीखो, इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं, कहीं से भी सीखो, लेकिन आपको लगता है जहां से आपको गेन कर सकते हो वहां से जाके सीखो, कोई इशू नहीं है। सो यहाँ पर ये प्रॉफिट भी हमने जनरेट किया, ये पूरा का पूरा मोमेंटम हमने यहाँ पर जनरेट किया। यहाँ पर आप अगर आप देखते हो इंट्राडे में मार्केट नीचे भी आया, फिर वापस भी ऊपर चला गया, मतलब कहीं ना कहीं मार्केट में करेक्शन हो रहा है, मार्केट में एवरीडे करेक्शन हो रहा है। This is a correction, this is just correction, this is a correction, this is correction. Correction market में आ रहे हैं लेकिन इंट्राडे में आ रहे हैं और मार्केट से निकल जा रहे हैं। वो डेली टाइम फ्रेम में करेक्शन अभी तक एक बार पेंडिंग में दिख रहा है मुझे। सो, पता नहीं मुझे कब आएगा, आएगा कि नहीं ये भी मुझे पता नहीं है। मैं बस मार्केट को फॉलो करने की कोशिश कर रहा हूँ। एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे पूछा गया था, एक मेरे यहाँ से नजदीक कुछ I think Radha नगरी या कहीं से भी कुछ बीस पच्चीस नियर अबाउट फिफ्टी किलोमीटर के अंडर अंडर कोई एक सिटी है, वहां से क्वेश्चन आया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैं आपको साथ शेयर करना चाहूंगा। सर क्या आप कोई स्ट्रैटेजी फॉलो करते हो या फिर रियल चार्ट को देखकर, प्राइस एक्शन को देखकर मार्केट को इतना परफेक्शन लेके आते हो? एक बात मैं आपको हमेशा समझा देता हूँ, इसके बारे में मैं डिटेल्स में वीडियो बनाने वाला हूँ कि कौन जीतता है, लेकिन एक सिंपल सी चीज बता दूं, याद रखो अगर आपके पास एक स्ट्रैटेजी है, मैं क्या बोल रहा हूं, आपके पास एक स्ट्रैटेजी है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत अच्छे से बड़ी वीडियो बड़ा बन जाएगा लेकिन इंपॉर्टेंट है, सुन लेना। अगर आपके पास एक स्ट्रैटेजी है एंड दूसरा है मार्केट का प्राइस एक्शन आपके पास है, तो इन दोनों में आप कब पैसा बड़ा बनाओगे, कब पैसा बनाओगे? क्योंकि स्ट्रैटेजी क्या बोलती है कि पिक्चर को बनने दो, सिनारियो को बनने दो, फिर जाकर हम ट्रेड लेंगे। लाइक that कि अगर सिंपल थिंग, This is my watch, this is my watch, simple one. इसका क्राइटेरिया क्या है कि इसको पावर चाहिए। अभी ये पावर आई थिंक इसका पावर खत्म हो चुका है, इसको चाहिए पावर। जब तक इसको पावर नहीं चलेगा ये चलने नहीं वाला, इसको पास कंपलसरी पावर है, तो कंडीशनल ट्रेडिंग बन जाएगा। This is a conditional, अगर नहीं है तो। एंड विदाउट रीजन, अगर मैं इसको सोलर डाल दूं तो, अगर मैं इसमें सोलर डाल दूं तो व्हाटएवर क्या हो जाएगा, मैं जैसे आउटसाइड निकल जाऊंगा चार्जिंग भी स्टार्ट हो जाएगा, ये वर्किंग करना शुरू हो जाएगा, मतलब ये ऑटो मोशन में चला जाएगा, ऑटो मोड में चला जाएगा। मतलब क्या है कि मुझे इसके बारे में ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। So this is same thinking in यहाँ पर, यहाँ पर कि जब आप स्ट्रैटेजी में वर्कआउट करते हो तो आपको कंडीशनल रहना पड़ता है, मतलब सिनारियो बनने दो तब बनने दो ये होगा। लेकिन अब उस समय में यहां पर हमने 15 से 20 पॉइंट का एसएल लगाया था इन banknifty ओनली, 15 पॉइंट का एसएल लगाया था और उसके आगे से हमने ये प्रॉफिट जनरेट किया, मोर देन वन इशू टेन का प्रॉफिट जनरेट किया, डेढ़ सौ पॉइंट के ऊपर का ऑप्शन में प्रॉफिट मिल गया, इतना बड़ा। ये कब, क्यों? This is only because of the price action, without reason. So strategy से ज्यादा जीतता कौन है? प्राइस एक्शन जीतता है। अब देखो प्राइस एक्शन क्या है, ये बहुत से लोग उसके बारे में सुनते तो है, पता तो है, लेकिन एक्चुअली उसमें वर्कआउट कैसे करना है ये किसी को ज्यादातर पता नहीं होता है। सो वो टॉपिक आज का दिन पे हमारा नहीं है, आज का टॉपिक हम एनालिसिस करने में ज्यादा टाइम लगाएंगे। यहां पर मार्केट अभी आपको क्या दिख रहा है यहां पर पिक्चर में, अभी आपको दिख रहा है कि कैंडल्स मार्केट में बार बार सेलिंग तो प्रेशर मुझे दिख रहा है। मैं अभी थोड़ा सा ना बाइंग से ज्यादा हटकर थोड़ा सा सेलिंग के बारे में मैं सोचने वाला हूं। मैं क्या बोल रहा हूं, मैं सोचने वाला हूं, मैं एग्रेसिव करने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सोचने वाला हूं। यहां पर मार्केट दिख रहा है मुझे 4600 250 एक मेरे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। कल अगर मार्केट इसी रेंज में ओपन हो जाता है, यही रेंज में अगर मार्केट कहीं पर भी ओपन हो, 46,250 के ऊपर अगर मार्केट निकल जाता है तो यहां से पॉसिबिलिटी है कि हम और एक ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन मैं अभी banknifty को जिस तरीके से देख रहा हूं ना, मैं एग्रेसिवली बाइंग मोड पे अभी नहीं आ चुका हूं। मतलब यहां पर मैं एग्रेसिव बाइंग था आपके साथ, वो हमने कर लिया, लेकिन अब भी मैं ना इतने ज्यादा एग्रेसिव मोड पे नहीं हूं। अब अब ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं, ऐसा क्या लॉजिक है? बहुत से लॉजिक है जो चार्ट पे दिखते रहते हैं, कहीं ना कहीं वही चीजें मुझे भी दिख रही है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए वो चीजों को थोड़ा सा साइड में रखते हैं। मैं अभी सेलिंग में भी नहीं, ना ही बाइंग में। मतलब क्या मैं, मैं चाह रहा हूं कि banknifty इसी रेंज में और एक दो दिन तक रहे। अब देखो कल है मंडे और एक्सपायरी होने वाला है हमारा कब, यहाँ पर वेडनेसडे पे, मतलब बुधवार को एक्सपायरी होने वाला है। तो मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे, मतलब ये दो दिन हमारे पास है कि यहां पर मार्केट थोड़ा सा शांति बिता सकता है, थोड़ा सा शांति से रह सकता है, या फिर थोड़ा बहुत मार्केट गैप डाउन ही ओपन हो सकता है कल के दिन पे। देखो मैं जो आपको चीजें बताता हूँ this is completely conviction के बेसिस पे बताता हूँ, एंड मेरे बोलने से वैसे भी कुछ होता नहीं है मार्केट में। मैं जो मुझे लग रहा है मैं बता देता हूँ, भले मैं रॉन्ग हो जाऊँ गलत हो जाऊँ। अब कुछ लोगों का कमेंट आएगा क्या सर क्या बोलते हो आप, बोलते हो ऐसा तो होता है। हाँ चलो ठीक है, वो हो रहा है क्योंकि मुझे चार्ट पे दिख रहा है उस हिसाब से। अभी यहाँ पर ना मुझे सर्दी थोड़ा सा आएगा, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आपको आएगा, प्लीज एडजस्ट कर लेना, क्योंकि क्या कर सकता हूँ यार, ये खत्म ही नहीं होती मेरे से, तो क्या करूं, मैं बहुत ट्रीटमेंट कर चुका हूँ यार, मतलब पक चुका हूँ इस सर्दी से। लेकिन 46,200 मुझे कल दिख रहा है कि मार्केट कहीं पर भी ओपन होने की कोशिश करेगा, 46,100 पे ओपन हो सकता है मार्केट। अगर आप यहाँ पर क्लोजिंग देखोगे तो 46,230 पे क्लोजिंग दिख रहा है, जो आपको यहाँ पर जो एक्चुअली कुछ अलग दिख रहा है और यहाँ पर कुछ अलग दिख रहा होगा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको एक्सटेंड करके दिखा देता हूँ आपको, यहाँ से आगे कितना दिख रहा है क्लोजिंग? 46,231 पे क्लोजिंग दिख रहा है। यहां पर कितना क्लोजिंग दिख रहा है? 46,150 पे। इसीलिए आप दोनों चीजों का हमेशा देखने की कोशिश करो। अब 250 लेवल कहां पर है मार्केट का? एक्चुअली 230 का जो लेवल है वो कहीं ना कहीं ये नियर अबाउट ये लेवल के आसपास है। क्लोजिंग कहां दिख रहा है चार्ट पे? ये दिख रहा है। ये डिफरेंस हमेशा चार्ट पे होता है, इसको हमेशा याद रखना। Hello guys, मैंने एक्चुअली एक चीज ऑब्जर्व किया कि एक्चुअली हमें ट्यूसडे पे वेनेसडे है, मतलब मंडे का एक दिन है, मंडे का एक दिन है हमारे पास, ट्यूसडे के दिन, sorry Monday Tuesday right, Tuesday पे दिन पे हमें हॉलीडे है, तो इन दिन पे कुछ होने नहीं वाला। वेनेसडे पे मार्केट वापस आएगा, पक्की पक्की बात है, मार्केट कल साइडवेज ही जाएगा, पक्की बात है, लिख लेना। मेरे जो जो दिख रहा है मुझे मार्केट नॉर्मली मुझे साइडवेज ही दिख रहा है। अब ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ? एक तो सब लोग बिजी है गणपति फेस्टिवल में पूरे महाराष्ट्र में, और पूरे महाराष्ट्र लोग सब बिजी होंगे गणपति के फेस्टिवल में, तो नॉर्मली मार्केट में वॉल्यूम ड्राई हो सकता है। आप बोलोगे सर क्या पूरे महाराष्ट्र मार्केट को तो पूरा एक ही महाराष्ट्र चलाता है? भाई सबसे ज्यादा ट्रेडिंग अकाउंट महाराष्ट्र में से ही है, तो उस हिसाब से हम बात करें सबसे ज्यादा ट्रेडिंग अकाउंट महाराष्ट्र से ओपन हो रहे हैं। दूसरी बात, हर एक चीज वो ये तो चलो, ये तो मैंने लॉजिक सबको बता के, ये तो मतलब मुझे चीजें दिखी इसके लिए मैं बता रहा हूँ। अदरवाइज मुझे मैं चार्ट पे भी वही चीजें मुझे दिख रही है कि मार्केट कहीं ना कहीं थोड़ा सा साइडवेज बिहेव कर सकता है। जरूरी भी है मार्केट को साइडवेज जाना, वॉलेटाइल बनना मार्केट को जरूरी है, तो मार्केट पॉसिबिलिटीज है। तो कल, कल अगर मार्केट ना, मैं आपको एक रेंज बता देता हूँ, कल अगर मार्केट 46,150 के पास ओपन हो रहा है, इसी लेवल के पास अगर मार्केट ओपन हो रहा है ना, तो मैं क्या करूंगा, मैं सिंपल सी बात बता देता हूं, मैं क्या करूंगा, मैं कल ना ज्यादातर ट्रेडिंग को अवॉइड करूंगा, मैं वेट करूंगा, क्योंकि ये लेवल मेरे लिए किसी भी काम की नहीं कि जहां पर मैं ट्रेड कर सकूं। ये लेवल किसी भी इंपॉर्टेंट चीज पे काम नहीं करेगी, ना बायर्स के लिए ना सेलर्स के लिए। दोनों साइड में मार्केट वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है, फिर साइडवेज जा सकता है। वॉलेटिलिटी से भी ज्यादा मैं बोलूंगा साइडवेज मार्केट रिएक्ट कर सकता है, जो मुझे दिख रहा है यहाँ पर। सो अगर यहां पर मार्केट ओपन हो रहा है तो मैं ज्यादातर मार्केट को अवॉइड करने की कोशिश करूंगा। लेकिन अगर मार्केट 46,250 के ऊपर ऊपर ओपन हो रहा है एंड फिर अगर मार्केट कहीं पर भी ये लेवल के पास अगर ओपन हो रहा है ये लेवल पे, एंड फिर मार्केट यहां से जस्ट एक अपसाइड निकल जाए, या फिर आपको मैं इतना अपसाइड वगैरह आप कंफ्यूज हो जाओगे, सिंपल सी एक कैंडल बना देंगे, इसी कैंडल का अगर हाई तोड़ रहा है क्वांटिटी ले सकते हो, लेकिन एज पर my conviction, मैं गलत भी हो सकता हूँ गाइस, हमेशा याद रखो मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन मैं जितना आज तक मैं आपको बताया हूँ कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो सही हुआ हूँ। उस हिसाब से मैं अगर आपको बताऊं, मार्केट नॉर्मली ऊपर तो जाएगा, लेकिन ये वापस नीचे आने की कोशिश ज्यादा पॉसिबिलिटीज करेगा। मुझे जिस तरीके से लग रहा है, मैं कभी भी जाकर ऑप्शन चेन का डाटा फॉलो नहीं करता हूं, लेकिन स्टिल मुझे लग रहा है 46,500 पे सबसे ज्यादा कॉल राइटर अभी यहाँ पर एक्टिव होने वाले हैं एंड ये मार्केट को ज्यादातर करके ऊपर नहीं जाने वाले एंड पॉसिबिलिटी थी कि इसी वीक के अंदर अंदर हम यहाँ पर रह सकते हैं, लेकिन इसके लिए कंडीशनल है क्या कि मार्केट ओपन होती है अगर फिर नीचे आ जाए, फिर से वापस अगर मार्केट 46,200 के नीचे नीचे अगर आधा एक घंटा अगर रुके, समझ लेना कि मार्केट साइडवेज चला गया है, आपको ट्रेड करने की कोई जरूरत नहीं है। 200 के नीचे, सॉरी 200 के नीचे नीचे मार्केट अगर निकल जाकर नीचे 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 जा रहा है तो कहीं ना कहीं मार्केट साइडवेज जाने के चांसेस बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज है एंड फिर यहाँ पर हमें ट्रैप होने की कोशिश हो जाएगा और तो आप ट्रेड करने के लिए अवॉइड थोड़ा सा कर सकते हैं। मैं ज्यादा कुछ खींचने नहीं वाला वीडियो को, ऑलरेडी वीडियो लंबा हो चुका है क्योंकि मैं टॉपिक के बारे में बात कर रहा था।
यहाँ पर ये चीजें मुझे दिख रही, उसी तरीके से प्लान बना सकते हैं, that is highly possibility. Okay, अगर मार्केट नीचे गैप डाउन ओपन हो रहा है किसी भी सिचुएशन पे, तो मैं ना ही मार्केट को एग्रेसिवली सेल करूंगा, ना ही मैं मार्केट को एग्रेसिवली बाय करूंगा। तो नॉर्मली सब लोगों ने यहाँ पर अभी इस टाइप का कोई ट्रेंड लगा के रखा होगा, लाइक that कुछ ट्रेंड लाइन लगा के रखा होगा। हाँ सर इसका ब्रेकडाउन आएगा तो ट्रेड करूंगा, कुछ नहीं ट्रेड करना है। मार्केट यहाँ से नीचे भी आएगा, ब्रेकआउट फेल करके ऊपर भी जाएगा और इसी रेंज के अंदर अंदर रह सकता है। आप यहाँ पर ट्रैप कर सकते हो, यहाँ पर ट्रेड करने की ज्यादातर एग्रेसिवली कोई जरूरत नहीं है आपको, जिस तरीके से मुझे चार्ट पे यहाँ पर दिख रहा है। चलो एक बार निफ्टी को देख लेते हैं। मैं निफ्टी में कंटिन्यूसली बहुत टाइम से मैं ट्रेडिंग कर रहा हूँ, निफ्टी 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 ज्यादा ट्रेड कर रहा हूँ। banknifty मैंने इस वीक में बहुत कम ट्रेड किया और निफ्टी में ज्यादा ट्रेड किया। कल जैसे फ्राइडे पे हमें एक बहुत अच्छा ट्रेड दिखा, हमने मार्केट को ठोका बिंदास से बाय भी किया banknifty को। जिस जगह जगह पर चार्ट अच्छा दिखे ना वहां पर हम ट्रेड करेंगे। सो निफ्टी का अगर मैं चार्ट चार्ट अगर आपको दिखाऊं तो निफ्टी का चार्ट मैं अगर देख रहा हूं तो यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं निफ्टी में ना अभी निफ्टी मेरे लिए थोड़ा सा ज्यादा इजी नहीं लग रहा है। यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर एक कंप्लीट एक रेंज बना के खड़ा हो चुका है निफ्टी। और निफ्टी में मैं अभी थोड़ा सा बाइंग करने के लिए अवॉइड करने वाला हूँ। अगर निफ्टी फ्लैट ओपन हो रहा है, जैसे कि निफ्टी का closing twenty thousand nine one eight ninety के आसपास, वन नाइनटी के आसपास, मतलब ये थोड़ा सा यहाँ पर कुछ दिख रहा है मुझे, अगर यहाँ पर क्लोज हो चुका है निफ्टी किसी भी सिचुएशन पे 20, 30, 40, 50 पॉइंट अगर नीचे गैप डाउन ओपन हो रहा है, कहीं पर भी यहाँ पर ओपन हो रहा है, तो पॉसिबिलिटी थी कि वापस थोड़ा सा नीचे जाएगा, लेकिन निफ्टी थोड़ा सा नीचे आ सकता है, पॉसिबिलिटी थी। banknifty ज्यादा नीचे के लिए मैं प्लान नहीं कर रहा हूँ, निफ्टी थोड़ा सा पॉसिबिलिटी कर रहा हूँ। निफ्टी अगर कहीं पर भी यहाँ पर ओपन हो रहा है, एक रेड कैंडल अगर यहाँ पर प्रॉपर बन गई, एक कैंडल उसके अंदर ज्यादातर बननी चाहिए, ऐसी कैंडल बनने के बाद अगर दूसरी कैंडल इसके अंदर बनने के बाद अगर मार्केट नीचे आ रहा है तो पॉसिबिलिटी थी कि हम वापस इसको लेके आ सकते हैं। ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास भी मार्केट को देखा जा सकता है। Twenty thousand twenty thousand zero eighty के पास, वन जीरो एटी, वन हंड्रेड, ये सारे लेवल के पास दिख सकता है। हमें सिक्सटी टू सेवेंटी रुपीज का यहाँ पर प्रॉफिट बन जाएगा। अगर निफ्टी में भी सिक्सटी सेवेंटी रुपीज मिल जाते हैं तो मोर देन इनफ ज्यादातर हो जाएंगे। तो पॉसिबिलिटीज है कि हम ट्वेंटी थाउजेंड फोर्टी तक की भी एक बार मार्केट को दिखा सकते हैं। पॉसिबिलिटीज है कि ये लेवल के पास भी हम ज्यादा पॉसिबिलिटीज दिख सकता है। निफ्टी में मैं थोड़ा सा सेलिंग ज्यादा करने के बारे में सोच रहा हूँ, banknifty को नहीं, लेकिन मेरा प्लान ही अगर कल जाकर उलट ही हो जाता है, मार्केट गैप भी ओपन हो जाता है, तो ये किसी भी काम का प्लान नहीं रहने वाला। हम ये प्लान को अवॉइड कर देंगे, दूसरी चीजों पर शिफ्ट हो जाएंगे। आप Telegram पे तो मेरे साथ एक्टिव हो, पॉसिबिलिटीज है कि मैं कल लाइव भी आऊं तो भी आपके साथ कनेक्ट कर लूंगा, किसी ना किसी रीजन से मैं कनेक्ट करूंगा ही करूंगा आपके साथ। तो आप हर जगह पर हमें फॉलो कीजिए ताकि आपको पता चल जाएगा किस तरीके से हम प्लान बना रहे हैं। तो क्या करेंगे, इतना ही सिंपल प्लान बनाएंगे। अगर कर मेरा प्लान ही कुछ वर्कआउट ना करे और मार्केट गैप अप भी ओपन हो, जो मुझे दिख नहीं रहा है एज पर कन्विक्शन, मुझे दिख नहीं रहा है कि मार्केट कहीं पर गैप अप हो जाए, पॉसिबिलिटी थी कि ग्लोबल मार्केट की वजह से हम पॉसिबिलिटी गैप अप ओपन हो सकते हैं, लेकिन ग्लोबल मार्केट कुछ भी करे ज्यादातर करके हम अपने प्राइस एक्शन और चार्ट के पैटर्न के हिसाब से ही वर्कआउट करते हैं। ग्लोबल मार्केट में कुछ भी होता है वो कहीं ना कहीं टेम्पररी इंपैक्ट होता है, हम जाते तो हमारे पैटर्न के हिसाब से ही है। तो होप आपको अभी मैंने जो लाइन बताई बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लोगों ने सुना है, जो लोगों ने अच्छे से उसको समझा, वो लोग कहीं ना कहीं उसको नेक्स्ट टाइम बहुत बेनिफिशियल उनके लिए होने वाला है। तो काम करते हैं आज के लिए फिर यहीं पर रुकते हैं। मैं मिलता हूं आपको इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एवरीवन, टेक केयर।